नाग कुमारी की जय हो। कितनी बार कहा है तुम्हें नम्रता, मुझे सिर्फ़ नैना कहा करो। और मैंने भी तो आपको कितनी बार समझाया है ना कि मैं आपको आपके नाम से नहीं पुकार सकती, क्योंकि आप नागलोक की राजकुमारी हैं। वो मैं बाकियों के लिए हूँ, पर तुम तो मेरे बचपन की सहेली हो नम्रता। मैं एक दासी हूँ जिसे आप अपनी सहेली मानती हैं, और सच कहूँ तो ये मेरा सौभाग्य है नागकुमारी, किंतु फिर भी मैं अपनी जगह नहीं भूल सकती ना। ओहो, फिर से नागकुमारी, अब की बार तुमने मुझे ये कहकर बुलाया ना तो कसम से तुम्हारा सिर फोड़ दूँगी मैं। जी नागकुमारी, रुको रुको अभी बताती हूँ नागकुमारी की बच्ची। <laughs> इतना कहकर नागकुमारी नैना नम्रता को मारने के लिए दौड़ी और नम्रता हँसते हुए खुद को उससे बचाने के लिए नागमहल से बाहर बगीचे में आ गई, जहाँ नैना भी पहुँच गई और अब इन दोनों में पकड़म पकड़ाई का खेल शुरू हो गया। दोनों को एक दूसरे के साथ रहना बहुत अच्छा लगता था। दोनों बहुत ही अच्छी सहेलियाँ थीं और बचपन से ही एक दूसरे के साथ थी। नम्रता की माँ नागरानी काया की दासी थी। जब नम्रता छोटी थी, तभी से उसकी माँ उसे अपने साथ नागमहल लाने लगी थी। नम्रता और नैना एक ही उम्र की थी। तो जैसे नम्रता की माँ नागरानी की दासी थी तो वैसे ही नम्रता नागकुमारी नैना की दासी बन गई। मगर नैना ने हमेशा से ही नम्रता को दासी से बढ़कर अपनी सबसे अच्छी सहेली माना। हालाँकि नागरानी काया को ये दोस्ती बिल्कुल नहीं सुहाती थी। उन दोनों को बगीचे में इस तरह मस्ती करते हुए नागरानी ने देखा तो उन्हें बहुत गुस्सा आया। हाँ तो कैसा चल रहा है सब? सब ठीक है माँ? नहीं, कुछ भी ठीक नहीं है। मैं सब देख रही हूँ। मैं तुम्हें कितनी बार समझाऊं नैना कि वो लड़की तुम्हारी दासी है, उसे इतना सिर चढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन माँ, लेकिन वेकिन कुछ नहीं। जब तक तुम छोटी थी मैंने कुछ नहीं कहा, लेकिन अब उसे अपनी औकात और तुम्हें अपना औहदा पता होना चाहिए। पर माँ, भगवान ने जब हम सबको एक जैसा बनाया तो फिर ये भेद क्यों? क्योंकि उसी भगवान ने तुम्हें शाही नागवंश में पैदा किया और उसे एक दासी के घर तो उससे वैसे ही पेश आओ जिसकी वो हकदार है। और वैसे भी इन गरीबों को जितना मुँह लगाओ ये उतना ही सिर पर चढ़ते हैं। नैना अपनी माँ की बात से बिल्कुल सहमत नहीं थी, पर वो अपनी माँ और नागरानी से और बहस नहीं कर सकती थी, इसलिए वो बिना कुछ कहे ही अपने कमरे में चली गई। और फिर माँ गलत कहती हैं, नाग देवता ने हमें बनाने में कोई भेदभाव नहीं किया, हम सब एक जैसे हैं। अब अगर नम्रता गरीब के घर पैदा हुई तो इसमें उसका क्या दोष? माँ के लिए भले ही नम्रता एक दासी हो, लेकिन मेरे लिए तो वो मेरी सहेली थी, है और हमेशा रहेगी। और जब मैं रानी बनूँगी ना तो ये सारा भेदभाव मिटा दूँगी। मेरे राज में सब एक बराबर होंगे। हाँ। नैना खुद से ही बातें कर रही थी, पर वो नहीं जानती थी कि दरवाजे पर खड़ी नम्रता उसकी ये बातें सुन रही थी। नैना की बातें सुनकर उसकी आँखों में आँसू आ गए और उसकी नज़र में नैना के लिए सम्मान और बढ़ गया। ऐसे ही कई महीने गुजर गए। फिर एक दिन, माँ, आपने बुलाया?
हाँ देखो नैना, अब मेरी उम्र होने लगी है और तुम भी अब बड़ी हो गई हो। मेरे लिए अब नागलोक को संभालना भारी पड़ रहा है। इसीलिए मैंने फैसला किया है कि अब से तुम नागलोक की बागडोर संभालोगी। अब ये तुम्हारी ज़िम्मेदारी है कि तुम नागलोक के सिंहासन पर बैठकर राज करो और अपने हिसाब से इस नागलोक को चलाओ। ठीक है माँ, जैसा आप ठीक समझे। अच्छी बात है तो फिर आने वाली पूर्णिमा को तुम्हारा नागाभिषेक किया जाएगा और उसके बाद तुम इस नागलोक की नागरानी बन जाओगी। और आप? तुम्हें सब कुछ सौंपने के बाद मैं नागनाथ तीर्थ की यात्रा पर जाना चाहती हूँ, यही मेरी इच्छा है। और फिर कुछ ही दिन बाद नैना की ताजपोशी का वक्त भी आ गया। पूरे नागमहल को दुल्हन की तरह सजाया गया था। फिर जैसे ही ताजपोशी की बारी आई, ऐन मौके पर नाग पुरोहित चिल्ला पड़े।
अनर्थ हो गया। ये ये कैसे हो गया नागरानी जी?
क्या हुआ नाग पुरोहित जी? आप इतने घबराए हुए क्यों हैं?
नागरानी जी, वो नागमणि, वो अपने स्थान पर नहीं है। लगता है किसी ने नागमणि को चुरा लिया है।
क्या? ये कैसे हो सकता है? नागमणि कहाँ है ये तो सिर्फ़ तीन लोग ही जानते थे। मैं, आप या फिर नैना, और हम तीनों ही फ़िलहाल यहाँ मौजूद हैं। तो फिर किसने किया ये? तभी काया ने देखा कि नैना की आँखों से आँसू बह रहे थे और इस वक्त नैना के आसपास नम्रता मौजूद नहीं थी। ओह, अब समझी। नैना, तुमने ही उस दासी की बेटी को नागमणि का पता बताया ना? अब देखो, जिस बात का डर था मुझे वही हुआ ना। वो दो कौड़ी की दासी नागमणि को चुरा कर ले गई। माँ, ये सच है कि मैंने ही उसे नागमणि का पता बताया था, पर वो वो चोर नहीं है। नम्रता ऐसा कभी नहीं कर सकती, मेरा विश्वास कीजिए। बस, अब बहुत हुआ। नाग पुरोहित जी, पूरा नागलोक खंगाल डालिए। उस धोखेबाज दासी को पकड़ने के लिए अगर आपको इंसानों के बीच भी जाना पड़े तो भेष बदल कर चाहिए। लेकिन मुझे वो दासी और नागमणि किसी भी हाल में वापस चाहिए। काया गुस्से से उबल रही थी और उसका ये रूप देखकर हर कोई सहम गया था। उसी वक्त से मणि और नम्रता की खोज शुरू हो गई, मगर कई महीने बीत जाने के बाद भी न तो मणि का कुछ पता चला और न ही नम्रता का। थक हार कर नाग पुरोहित वापस नागलोक लौट आए।
नागरानी जी, अब कोई चारा नहीं बचा। लाख कोशिशों के बाद भी नागमणि और उस दासी का कुछ पता नहीं चला।
नाग पुरोहित के इस तरह हार मान लेने से पूरी नाग सभा गुस्से में आ गई और सभी मिलकर नम्रता को इन सब के लिए जिम्मेदार ठहराने लगे। नागरानी काया ने गुस्से में आकर नम्रता की माँ को बंदी बनाने का आदेश दे दिया। नागमणि के बिना पूरा नागलोक कमज़ोर पड़ने लगा था, लेकिन फिर अगली पूर्णिमा के दिन नागसभा में एक नाग हांफता हुआ आया।
नागरानी जी की जय हो।
कहो गुप्तचर, क्या समाचार है?
नागरानी जी, मणि का तो पता नहीं चला, लेकिन नागलोक के बाहर जंगल में एक पेड़ के नीचे मैंने एक शिवलिंग को देखा। वो शिवलिंग बहुत चमक रहा था। उसकी चमक ठीक वैसी है जैसी हमारी नागमणि की थी।
गुप्तचर की बात सुनते ही काया फ़ौरन नाग पुरोहित के साथ उस शिवलिंग के पास पहुँची। नैना भी उनके साथ ही थी और फिर
नागरानी जी, ये शिवलिंग पहले तो यहाँ नहीं था, और जरा इसकी चमक तो देखिए, हो सकता है कि इसी में।
तो जल्दी पता लगाइए नाग पुरोहित जी। काया का आदेश मिलते ही नाग पुरोहित ने एक मंत्र पढ़ा और अगले ही पल वो शिवलिंग नागमणि में बदल गया। काया ने फ़ौरन आगे बढ़कर नागमणि को उठा लिया और फिर गुस्से में बोली अच्छा तो उस दासी ने ये खेल रचा था। मणि की शक्ति का ही इस्तेमाल करके उसे हमारी नज़रों से दूर कर दिया। पर माँ, तुम चुप रहो नैना, तुम्हें अब भी समझ नहीं आ रहा क्या? उस दासी ने पूरे नागलोक को धोखा दिया है। नाग पुरोहित जी, अब हमारे पास नागमणि है तो लीजिए, सब कुछ दिखा दीजिए साफ़ साफ़ ताकि मेरी बेटी की आँखें खुल सके। इसके बाद नाग पुरोहित ने फ़ौरन अपनी आँखें बंद की और एक मंत्र पढ़ा। उनके ऐसा करते ही मणि से कुछ रोशनी निकली और उस रोशनी में कुछ तस्वीरें दिखाई देने लगी। नागमहल दुल्हन की तरह सजा था तभी नम्रता की माँ ने उससे कहा, आज शाम को नागकुमारी नैना का नागाभिषेक है। एक काम कर नम्रता, तू जल्दी से जाकर जंगल से नागपत्ती के पेड़ की तीन चार पत्तियाँ ले आ। वो पत्तियाँ बहुत ही शुभ होती हैं। कहते हैं उन पत्तियों को यदि पानी में भिगोकर उस पानी को किसी पर छिड़को तो उसका कल्याण होता है। अगर ऐसी बात है तो मैं अपनी जान पर भी खेलकर उन पत्तियों को लाऊँगी माँ। चल अब जा भी, बातों नहीं कहीं की। <laughs> हर कोई जानना चाहता था कि आगे क्या हुआ, तभी नागमणि ने आगे दिखाया कि नम्रता जंगल में गई, लेकिन तभी उसे वहाँ पर तांत्रिकों की सेना नज़र आई।
इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा। उस नागरानी काया और उसकी बेटी को मारकर हम नागलोक पर कब्जा कर लेंगे। <laughs>
हे भगवान, इतनी बड़ी सेना, नागरानी और नागकुमारी की जान खतरे में है। इससे पहले कि ये लोग नागलोक तक पहुँचे, मुझे ही कुछ करना होगा। मणि ने दिखाया कि अगले ही पल नम्रता सीधा महल के तहखाने में गई और नागमणि को अपने साथ ले आई। उसने नागमणि को अपने माथे पर धारण किया और फिर अकेले ही तांत्रिकों की पूरी सेना से भिड़ गई। कई घंटों तक नम्रता अकेले ही लड़ती रही, पर इस जंग में वो बुरी तरह से घायल हो चुकी थी। उसके जख्म जानलेवा थे। फिर जब उसे कोई उपाय नहीं सूझा तो उसने मणि की शक्ति से उस पूरी जगह को ही जलाकर राख कर दिया।
बचाओ बचाओ बचाओ।
इसके बाद घायल नम्रता ने नागमणि से प्रार्थना की कि वो एक शिवलिंग में बदल जाए। नागमणि ने उसकी ये इच्छा पूरी की और इसके बाद नम्रता ने अपनी सबसे अच्छी सहेली नैना को याद करते करते वहीं दम तोड़ दिया। सच अब सबके सामने था और इसके बाद नागमणि से रोशनी आनी बंद हो गई। सच्चाई अपनी आँखों से देखने के बाद हर किसी की आँखों में आँसू थे। कोई कुछ नहीं बोल पा रहा था, खास तौर पर नैना बस रोए ही जा रही थी, लेकिन तभी उसे कुछ ख्याल आया। उसने फ़ौरन जाकर नम्रता की माँ को नागलोक की जेल से आज़ाद किया और फूट फूट कर रोने लगी। बाबा, मैं कढ़ाई में तेल पलट दूँ?
नाना बेटिया, अभी तू छोटी है, मैं कर लूँगा।
पूरे सोलह साल की तो हो गई हूँ बाबा, अब और कितना बड़ा होना होगा मुझे आपकी मदद करने के लिए हम्म?
<laughs> अरे बेटिया, जब तक मैं हूँ, तब तक तुम्हें ये सब करने की ज़रूरत नहीं है।
तुम्हें कुछ चाहिए तो बताओ।
नहीं बाबा, मैं तो बस आपकी मदद करना चाह रही थी, मुझे कुछ नहीं चाहिए।
चाहिए कैसे नहीं? बिल्कुल चाहिए।
पर क्या बाबा?
अरे वो आटा चाहिए, तभी तो भटूरे बनेंगे ना। <laughs>
अपने बाबा की इस बात पर सुकन्या खूब हंसी। दरअसल सुकन्या के पिता अमरलाल छोले भटूरे का ठेला लगाते थे। अमरलाल ने एक बंद पड़ी फैक्ट्री के सामने अपनी एक छोटी सी झोपड़ी बना रखी थी जहां वो और सुकन्या रहते थे। अमरलाल अपनी झोपड़ी के ठीक सामने ही छोले भटूरे का ठेला लगाता था। इस इलाके में बहुत सी फैक्ट्रियां थी। उन फैक्ट्रियों में काम करने वाले मजदूर हर रोज अमरलाल के ठेले पर आते और बड़े ही चाव से उसके छोले भटूरे खाते। सब ठीक चल रहा था, लेकिन फिर एक दिन अचानक भटूरे तलते हुए अमरलाल बेहोश हो गया। बाबा, बाबा क्या हुआ आपको?
आह, आ, मुझे चक्कर आ रहा है बिटिया, आंखों के सामने अंधेरा सा छा रहा है।
आप फिक्र मत करिए बाबा, मैं अभी अस्पताल लेकर चलती हूँ आपको। सुकन्या अमरलाल को फौरन सरकारी अस्पताल लेकर पहुंची। वहां डॉक्टर्स ने अमरलाल की जांच के बाद उसे बताया कि अमरलाल के फेफड़ों में इन्फेक्शन हो गया है और उसका लंबा इलाज चलेगा। साथ ही डॉक्टर्स ने अमरलाल को धुएं से दूर रहने की हिदायत भी दी। सुकन्या समझ गई थी कि अब उसे ही अपने बाबा का छोले भटूरे का ठेला संभालना होगा, क्योंकि गर्म तेल से निकलने वाला धुआं अमरलाल की परेशानी बढ़ा सकता था। उसी दिन से सुकन्या ने अमरलाल को घर से निकलने नहीं दिया और अकेले ही ठेले का सारा काम संभालने लगी। शुरुआत में उसे थोड़ी दिक्कत हुई, पर धीरे धीरे वो बढ़िया छोले भटूरे बनाने में माहिर हो गई। फिर एक दिन,
<coughs> हे भगवान, ये भी वक्त दिखाना था क्या? मेरे होते हुए मेरी फूल सी बच्ची को अकेले इतना सारा काम करना पड़ रहा है।
ओहो बाबा, मैंने कहा है ना आपको, आप बस आराम करो, ज्यादा मत सोचा करो।
<coughs> आह, ये कमबख्त बीमारी ना तो ठीक हो रही है और ना ही मेरी जान ले रही है। <coughs> अरे कितना बोझ आ गया है मेरी बच्ची पे।
क्या क्या बोले जा रहे हो बाबा, मैं ठीक हूँ और मुझे छोले भटूरे बनाकर सबको खिलाना बहुत अच्छा लगता है, सच में।
नहीं बिटिया, ये सब जो हो रहा था इससे बहुत अलग सोचा था मैंने। सोचा था कि ठेले की कमाई से पैसे बचा कर तेरी शादी किसी अच्छे लड़के के साथ करूंगा, लेकिन अब तो सारा पैसा मेरे इलाज में ही खर्च हुआ जा रहा है। अब कैसे करूंगा तेरी शादी?
शादी गई कढ़ाई में बाबा, पहले आप ठीक हो जाओ। मेरे लिए सबसे जरूरी बस आपकी सेहत है और कुछ भी नहीं। सुकन्या को पूरी उम्मीद थी कि अमरलाल ठीक हो जाएगा, लेकिन उसकी तबीयत में बिल्कुल भी सुधार नहीं दिख रहा था। एक तो गरीबी और ऊपर से अमरलाल की दवाइयों का खर्च उठाने के लिए सुकन्या दिन रात मेहनत करने लगी। अब तो वो सुबह से लेकर शाम तक अपना छोले भटूरे का ठेला लगाए रहती। फिर एक दिन,
हम्म, आहा, भाई मज़ा आ गया भाई। अरे अरे रानी, जैसे तेरे भटूरे, वैसे ही तू भी एकदम करारी है। कब तक अकेले ज़िंदगी काटोगी? मेरी बात मान ले और फिर देख, रानी बनाकर रखूँगा तुझे।
ओए, छोले भटूरे खाने हैं तो खा, वरना निकल यहाँ से। और अगली बार ये बदतमीजी की ना तो तुझे इस कढ़ाई में सर के बल डाल दूँगी, समझा? सुकन्या में हिम्मत कूट कूट कर भरी थी। उसकी धमकी की वजह से उस मनचले की बोलती बंद हो गई। तो उधर झोपड़ी के अंदर बैठा अमरलाल भी मुस्कुराने लगा। उसे पता था कि उसकी बेटी किसी से नहीं डरने वाली। सुकन्या ने भी ठान लिया था कि वो खूब मेहनत करेगी और अपनी किस्मत खुद बनाएगी। लेकिन सच तो ये था कि वो अपनी किस्मत से बिल्कुल अनजान थी। एक दिन जब सुकन्या छोले भटूरे बना रही थी, तभी उसे कुछ दूर शोर सुनाई दिया। फिर अचानक वहीं से गोलियाँ चलने की आवाज़ भी आने लगी। उस आवाज़ को सुनकर सुकन्या को जब कुछ समझ नहीं आया तो वो तुरंत ठेला छोड़कर सीधा अमरलाल को संभालने के लिए भागी। तभी उसने देखा कि ठेले के ठीक सामने एक काली जीप आकर रुकी, जिसमें से एक आदमी बाहर निकला। उस आदमी के हाथ में बंदूक थी और उसके कपड़े देखकर साफ़ पता लग रहा था कि असल में वो एक आतंकवादी है।
ए लड़की, इधर आ, जल्दी।
क, क्या है? क, क, कौन हो तुम?
इधर आ, वरना छलनी कर दूँगा, समझी?
इतना कहकर उस आतंकवादी ने अपनी बंदूक सुकन्या और अमरलाल की तरफ़ कर दी। ऐसे में अपने पिता की खातिर सुकन्या को बाहर आना ही पड़ा और फिर।
मेरी बात ध्यान से सुन, मेरे पीछे पुलिस लगी है, मैं अपनी गाड़ी तेरी झोपड़ी के पीछे छिपा रहा हूँ, और अगर पुलिस वाले पूछे तो उनसे कहना कि एक काली गाड़ी को तूने शहर की तरफ़ जाते देखा है, समझी?
सुकन्या को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। वो किसी भी हाल में एक आतंकी की मदद तो बिल्कुल नहीं करना चाहती थी, लेकिन सच्चाई ये भी थी कि फ़िलहाल उसकी और अमरलाल दोनों की जान खतरे में थी। पर आतंकी अपनी गाड़ी को झोपड़ी के पीछे ले जा पाता, उससे पहले ही वहाँ पुलिस की गाड़ी आ गई। पुलिस को देखते ही उस आतंकवादी ने पुलिस की गाड़ी पर गोलियाँ चलानी शुरू कर दी। घबराई सुकन्या फिर से अमरलाल की तरफ़ भागी। तभी वहाँ पर किसी के चीखने की आवाज़ आई। सुकन्या ने झाँक कर देखा तो आतंकवादी की एक गोली उससे लड़ रहे इंस्पेक्टर आनंद के पैर में लग गई थी और ये देखकर वो आतंकवादी बहुत खुश था।
<laughs> आया था मुझे निपटाने और खुद ही घायल हो गया। <laughs> अब तो तू गया इंस्पेक्टर, अगली गोली तेरे पैर पर नहीं, बल्कि सिर पर मारूँगा।
आतंकी अपनी राइफल लेकर इंस्पेक्टर आनंद को निशाना बना ही रहा था कि तभी पीछे से सुकन्या ने चिल्लाकर कहा, नहीं, रुक जाओ, ऐसा मत करो, तुम ये ठीक नहीं कर रहे हो।
अच्छा अब तू मुझे बताएगी कि मैं क्या करूँ। चल तो पहले तेरी बोलती ही बंद करता हूँ।
जैसे ही आतंकी ने अपनी राइफल सुकन्या की तरफ़ की, तभी पीछे से अमरलाल बोला।
मेरी बच्ची, आँखें बंद कर और भगवान शिव को याद कर।
सुकन्या ने इसे अपना अंतिम वक्त समझकर अपनी आँखें बंद कर ली और वो सच में भगवान शिव को याद करने लगी, लेकिन तभी अचानक चमत्कार हो गया। सुकन्या अगले ही पल एक इच्छाधारी नागिन में बदल गई।
उधर आतंकी की बंदूक से गोली चल चुकी थी और इधर सुकन्या ने गोली को देखते ही अपने जादू से अपने सामने एक ढाल खड़ी कर ली, जिससे टकराकर गोली नीचे गिर पड़ी। ये देखकर आतंकी ने पूरी ताकत से सुकन्या पर खूब सारी गोलियाँ चलाई, पर वो सारी गोलियाँ मिलकर भी सुकन्या की ढाल को भेद न सकी। तूने अपनी मौत को ललकारा है, अब तो नहीं बचेगा।
क, क, कौन हो तुम?
बस इतना समझ ले कि तेरी मौत हूँ मैं। अगले ही पल सुकन्या ने आतंकवादी पर जोरदार वार किया, जिससे वो ज़मीन पर गिरकर बेहोश हो गया। अमरलाल ने फ़ौरन उसे रस्सी से बाँध दिया और फिर वो जख्मी इंस्पेक्टर के पास गए। लेकिन जैसे ही अमरलाल ने इंस्पेक्टर आनंद का चेहरा देखा तो वो चौंक गया।
ये तो ये तो आ, आ,
क्या हुआ बाबा? मेरी मदद कीजिए ना। आप खड़े क्यों हैं? देखिए ना इनका कितना खून बह गया है। इन्हें जल्दी अस्पताल लेकर जाना होगा। सुकन्या वापस एक लड़की के रूप में थी और फिर इंस्पेक्टर आनंद को होश आ गया और फिर
अरे तुम तो तुम तो आह, तो क्या ये ये हाँ साहब ये आपकी बेटी है सुकन्या।
ये क्या हो रहा है? बाबा, ये ये क्या कह रहे हैं आप?
बेटी यही सच है तेरा बाप मैं नहीं बल्कि ये है इंस्पेक्टर आनंद।
नहीं, ये झूठ है। नहीं बाबा, कह दीजिए कि ये सच नहीं है।
हाँ बेटी ये वाकई सच नहीं है क्योंकि सच तो यह है कि मैं भी तुम्हारा असली पिता नहीं हूँ। कई साल पहले जब तुम बहुत छोटी थी तब तुम मुझे जंगल की घनी झाड़ियों में मिली थी। उस वक्त तुम्हारे पास दो नाग बैठे थे और वो तुम्हारी रक्षा कर रहे थे। जब मैं वहाँ पहुँचा तो मुझे पता चला कि वो तुम्हारे माँ बाप थे। कालीचरण नाम के एक दुष्ट तांत्रिक ने नागमणि के लिए तुम्हारे माता पिता के महल को तबाह कर दिया था। उस वक्त उनकी हालत बहुत ही खराब थी और तुम्हारी जान बचाने के लिए वो तुम्हें मेरी गोद में डाल गए। लेकिन तुम्हारे माता पिता को जान से मारने के बाद भी उस कालीचरण ने तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ा। उसे ये बात मालूम हो गई थी कि तुम मेरे पास हो, इसलिए तुम्हारी जान बचाने के लिए सबकी नज़रों से छुपाकर मैंने ही तुम्हें अमरलाल को सौंप दिया था। तुमसे मिलने का कई बार मन हुआ मेरा, लेकिन मुझे हमेशा कालीचरण का डर रहता था, इसलिए मैं कभी तुम्हें देखने नहीं आ सका।
ये ये कैसा सच है? मैं मैं एक नागिन हूँ और असल में इस दुनिया में मेरा कोई भी नहीं।
नहीं बिटिया, ऐसा कभी सोचना भी मत। मैं कल भी तुम्हारा पिता था, आज भी हूँ और हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगा।
ठीक है बाबा तो फिर मैं भी हमेशा आपकी बेटी बनकर ही रहूँगी। अब इंस्पेक्टर अंकल, आप ये बताइए कि आपको खाने में छोले भटूरे तो पसंद है ना? खास तौर पर अगर वो एक नागिन के हाथों से बने हो। सुकन्या की इस बात पर सभी लोग हंस दिए। सुकन्या भी फ़िलहाल मुस्कुरा रही थी, लेकिन वो ये भी जानती थी कि अभी सब कुछ ठीक नहीं हुआ है। कालीचरण नाम की मुसीबत उस पर अभी भी मंडरा रही थी, जिसका उसे आज नहीं तो कल सामना करना ही पड़ेगा।